में आपका बहुत बहुत स्वागत। और हरियाणा विधानसभा चुनाव की अगर बात करें तो हरियाणा विधानसभा चुनाव में एक बार फिर से अब जो मतदान है वो शुरू हो चुके हैं और सुबह सात बजे से ठीक सात बजे मतदान शुरू हुआ था। लोग लंबी लंबी लाइनों में लगे हुए हैं। इस बार मुद्दा विकास का है, महँगाई का है, बेरोजगारी का है और भी बहुत सारे मुद्दे इस बार मतदाताओं के।
बिल्कुल, तो मुद्दे तो है ही और इसी के साथ उम्मीदें भी बढ़ गई हैं। हमारे साथ स्टूडियो में मेहमान भी मौजूद हैं, उनका हम रुख कर लेते हैं। मैथिल सूर्य कुमार मैथिल जी है जो कि राजनीतिक विश्लेषक, इसी के साथ हमारे साथ प्रेम कुमार जी हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं, चंद्र प्रकाश जी हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं और संजीव कौशिक जी हैं, राजनीतिक विश्लेषक हैं। सबसे और साथ ही युवराज पोखरना जो कि राजनीतिक विश्लेषक है वो भी हमारे साथ जुड़ेंगे। लेकिन सबसे पहले सूर्य प्रकाश जी, मैं आप ही के पास आना चाहूंगी और समझना चाहूंगी कि आज जो ये चुनाव हो रहा है, लेकिन उसके पहले जो तस्वीरें हैं वो दिखा देते हैं, क्योंकि हरियाणा के मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी पहुंच चुके हैं मतदान करने के लिए। ये सीधी तस्वीरें आप देख रहे हैं जहां वो मतदान करने के लिए पहुंचे हुए हैं। और इसके पहले जो राजनीतिक पगड़ी होने के साथ साथ, क्योंकि अब उसकी तैयारी भी हो रही है कि राजनीतिक पगड़ी भी पहने, लेकिन उसके पहले आशीर्वाद लेते हुए नजर आ रहे हैं, जो एक मान सम्मान है वो करते हुए नजर आ रहे हैं। गुरुद्वारा पहुंचे हुए हैं और वहां पर जाकर के उन्होंने आशीर्वाद लिया है और इसी के साथ जाएंगे अपने परिवार के साथ जाकर के वोट डालेंगे। लेकिन सबकी निगाहें टिकी हुई हैं कि नायब सिंह सैनी जिस तरीके से यहाँ हरियाणा में परिवर्तन हुआ, उसके बाद अपनी सीट बचा करके क्या वापस सत्ता में लौट करके मुख्यमंत्री की कुर्सी पर काबिज हो पाएंगे, क्योंकि कई ऐसे नाम हैं जिन्होंने स्वर ऊपर किए थे कि उन्हें मुख्यमंत्री की कुर्सी मिलनी चाहिए। लेकिन इन सब के बीच जो तस्वीरें आ रही है वो भी आप जरा देखिए कि किस तरीके से सबसे पहले गुरुद्वारा पहुंचे हुए हैं नायब सिंह सैनी अपने परिवार के साथ और यहाँ वो आशीर्वाद लेते हुए नजर आ रहे हैं। सूर्य प्रकाश मैथिल जी, क्या इस बार समीकरण बदलते हुए नजर आ रहे हैं? क्योंकि पिछले बार की अगर हम बात करें तो इकतालीस सीटें एनडीए के गठबंधन एनडीए में गई थी, लेकिन उसके बाद जेजेपी से अब क्योंकि गठबंधन नहीं है, समीकरण बदल चुके हैं। लेकिन क्या बीजेपी इस बार चुनावी मैदान में अकेले होकर के अपने पल्ले सारी सीटें कर पाएगी ताकि आने वाले वक्त में तीसरी बार वह हैट्रिक लगाते हुए नजर आए?
धन्यवाद। पहले तो आपको और पूरे देश को भारत माता की जय, वंदे मातरम। और हरियाणा का आज एक बार फिर से जो मतदान हो रहा है नई सरकार चुनने के लिए, मैं आपको बता दूं, आपने कहा कि एनडीए के पास में इकतालीस सीटें थी, उससे पहले जो है भारतीय जनता पार्टी पिछली बार भी अकेले ही चुनाव लड़ी थी। दूसरी चीज, अभी आपने जो एक दिखाई ना फोटो की जिसमें नायब सिंह सैनी जी को पगड़ी बांधी जा रही है, ये पगड़ी जो है ना, ये पगड़ी विकास का प्रतीक है, ये पगड़ी शांत और समृद्ध हरियाणा का प्रतीक है। ये पगड़ी जो है ये वो खर्ची और पर्ची की जो कुरीति थी उसको खत्म करने का प्रतीक है। और ये पगड़ी जो है ये जीजा जी से हरियाणा के किसानों की जमीनों को बचाने की जो है वो प्रतीक है। एक महत्वपूर्ण बात मैं बताना चाहता हूँ, देखिए 10 साल की भारतीय जनता पार्टी के शासन में एक बात तो हरियाणा के लोगों ने समझी और एक विकास का स्वाद चखा है, साथ ही साथ भ्रष्टाचार, खर्ची और पर्ची, इस प्रकार की जो कांग्रेस की एक मानसिकता थी उसको हटाकर विकास, गरीब आदमी के परिवार में कैसे नौकरी जाए, कैसे उनकी ज़िंदगी समृद्ध हो, इन सब चीज़ों का स्वाद हरियाणा ने चखा। एक और बात आपने देखा होगा इस चुनावों में कुमारी शैलजा का जिस प्रकार से अपमान किया, कांग्रेस की इकलौती दलित नेता हैं, उनका और जिस प्रकार से जाति सूचक शब्दों की बहुत सारी वीडियोस वायरल हुई, ये दर्शाता है कि किस प्रकार से कांग्रेस के अंदर दलित समाज का अपमान होता है। और राहुल गांधी का तो एक स्टेटमेंट अभी भी वायरल हो रहा था जो विदेश में था कि हम जिस दिन सत्ता में आएंगे और प्रोमिनेंट स्थिति में होंगे तो हम जो है आरक्षण को खत्म कर देंगे। तो इस संविधान को अपने हाथ में लेके दौड़ने वाले और दिखाने वाले, जब असलियत में इनसे कोई पूछता है विदेश में तो इनकी दिल की बात बाहर निकल आती है। इस सब चीजों को हरियाणा समझ रहा है। और एक और बात, एक एक एक, एक बीस सेकंड और, अग्निवीर के विषय में बहुत सारी जो भ्रामक जानकारी दी थी कांग्रेस ने और प्रोपेगेंडा चलाया था, उसको भी नायब सिंह सैनी जी ने क्लियर कर दिया कि हर नौकरी के अंदर हर जगह अग्निवीरों के लिए मौका मिलेगा।
ठीक है, ठीक है,
तो ये अपने आप में बहुत ऐतिहासिक है।
बिल्कुल। प्रेम कुमार जी, आपने देखा कि ये कह रहे हैं, यहाँ पर पर्चे खर्चे का जिक्र करें, भ्रष्टाचार का जिक्र करें, आरक्षण की बात भी लेकर आगे जो राहुल गांधी विदेश में जाकर कहते हैं, आपका आकलन क्या कहता है?
देखिए, इन मुद्दों पर बहुत पहले बात हो गई, चुनाव प्रचार खत्म हो गए, अब इन मुद्दों पर बात करने का समय नहीं रहा। आज तो मतदाता उत्साह के साथ वोट कर रहे हैं और जो मुद्दे आए उन मुद्दों पर मन बना चुके हैं और इस बार जो अब तक रुझान दिख रहे हैं, जो अपना आकलन है वो है सत्ता विरोधी लहर चल रही है और झूठ जो भी फैलाया गया उन झूठ के खिलाफ जनता एकजुट है और 10 साल का जो एंटी इनकम्बेंसी है उसको भी जनता जरूर नज़र रख रही है, वोटर उसका ख्याल रखेंगे और बाकी सब नतीजे आने दीजिए, उत्साह से लोगों को वोट करने दीजिए।
जी।
मुद्दों पर तो काफ़ी चर्चा हो गई। जी।
वोट वोट करने की जो प्रक्रिया है वो तो शुरू हो गई है, लेकिन वोटर के मन की जो बात है वो इतने आसानी से बाहर निकल करके सामने नहीं आती है, क्योंकि अगले पल तक वो ये नहीं समझा पाते हैं कि आखिरकार किसे वोट करने वाले हैं। इसी बीच एक बड़ी खबर आ रही है, उसका रुख करेंगे। हरियाणा विधानसभा चुनाव को लेकर के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पोस्ट किया है और सभी मतदाताओं से अपील की है कि लोकतंत्र के इस पावन उत्सव का हिस्सा बने, मतदान का एक नया रिकॉर्ड कायम करे। इस अवसर पर पहली बार वोट डालने जा रहे राज्य के सभी युवा साथियों को भी उन्होंने विशेष शुभकामनाएं दी हैं। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ से ये पोस्ट किया गया है, जो युवा है, जो पहली बार वोटर हैं, उन्हें लेकर के खास तौर पर शुभकामनाएं दी गई हैं कि घर से बाहर निकलिए और ज्यादा से ज्यादा मतदान करिए। खर्ची और पर्ची का जिक्र तो हो गया यहाँ पर संजीव कौशिक जी, लेकिन इसके साथ साथ पर्ची का जिक्र अभी भी हो रहा है, फैमिली आईडी से लेकर के जो प्रॉपर्टी आईडी है, कहीं ना कहीं चुनावों में ये भी तो मुद्दा है।
चुनाव में मुद्दा है ना, जवान, नौजवान, किसान, पहलवान, बेरोजगारी।
हम्म।
आप बातें बड़ी बड़ी कर लीजिए, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अभी पगड़ी की बात कर रहे थे, पगड़ी लोग बांध दे तब तो मायने रखता है ना, खुद से बांध लीजिए, आप बांधिए, दो बार बांधिए, चार बार बांधिए, लाल पीला हरा सब बांधिए। सवाल यह है कि क्या हरियाणा की जनता इस बात को नहीं समझ रही है कि पिछले दस सालों से हमारे साथ क्या हो रहा है, बेटियों के साथ क्या हो रहा है, नौजवानों के साथ क्या हो रहा है, और सारी बातें। अब गंगा में इतनी पानी बह गई है कि उसके बारे में चर्चा करने की जरूरत नहीं है। सवाल यह है कि जो मन बना लिया है उसके आधार पर आज मुहर लगने वाली है।
और ये बात कही तो जा रही है कि स्थिति खराब है विपक्षी पार्टियों की, जो सरकार है वो मजबूत है। मास्टर स्ट्रोक किसे कहते हैं, अब अब भारतीय जनता पार्टी को समझ में आ रही है। शैलजा कुमारी शैलजा की बात कर रहे थे, आप उनको बुलाने की बात कर रहे थे, एक घंटे में क्या परिवर्तन होता है परसों एक रैली में सबने देखा। तो आप सेंधमारी करते रहिए, लेकिन।
देखिए संजीव जी, क्योंकि नेता तो है, आते जाते रहते, चुनाव होते हैं और उसी के साथ अदली बदली की जो प्रक्रिया है वो शुरू हो जाती है, लेकिन जो तस्वीरें आ रही है वो बेहद इंपॉर्टेंट है, वो भी आपको दिखा रहे हैं लगातार। जो मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी लाडवा सीट से चुनावी मैदान में है, वो निकल गए हैं अपना मतदान करने के लिए और ये तस्वीरें सीधे वहीं से आ रही हैं जहां वो मतदान करने के लिए अपने पूरे परिवार के साथ पहुंचे हुए हैं। और ये जो सीट है इसे लेकर के ये कहा जा रहा है कि अंबाला की तस्वीरें ये सामने आ रही है। अब ऐसे में वहां पर कितना मुश्किल होगा, जो चुनावी मुद्दे हैं वो भारी होंगे, क्योंकि 150 से ज्यादा रैलियां बीजेपी की तरफ से की गई थी, अब इसमें कांग्रेस की तरफ से अठहत्तर रैलियां की गई थी। क्या इन सब का जो मिला जुला असर है वो आने वाले वक्त में आठ अक्टूबर को परिणामों में तब्दील होते हुए नजर आएगा? इस पर भी हमारी नजर रहेगी। लेकिन इसी के साथ चंद्र प्रकाश जी, अगर हम बात करें कि गठबंधन को लेकर के, हालांकि पहले भी हमने 2019 में देखा था गठबंधन को लेकर के बीजेपी भी अलग चुनाव लड़ रही थी, उसके बाद भले ही उन्होंने गठबंधन कर लिया था, आ, पार्टी के साथ जेजेपी के साथ चले गए थे, लेकिन इस बार जेजेपी के साथ गठबंधन नहीं है। दूसरी तरफ कांग्रेस भी अकेले मैदान में है, हालांकि एक सीट पर उन्होंने गठबंधन किया है, लेकिन क्या आपको लगता है कि तीसरी बार इस दंगल में जीतना इतना आसान बीजेपी के लिए होगा? क्या कांग्रेस की तरफ से इतनी करारी टक्कर मिलते हुए नजर नहीं आ रही है आपको?
देखिए, गठबंधन ही एक वो पेच है जिससे पता चल रहा है, जिससे समझ में आता है कि कांग्रेस कितनी अंदर ही अंदर बेचैन है, कितना इस चुनाव को लेकर अनकंफर्टेबल है। चुनाव से ठीक पहले अगर आप ध्यान दें कि हर दल से वो गठबंधन करने का लगातार प्रयास कर रहे थे,
ठीक है, माफ कीजिएगा सर, आपको रोकना पड़ रहा है। एक बार आपको सीधा सुनवाते हैं मनोहर लाल क्या कुछ कह रहे हैं। ठीक है, आप दोबारा अपनी बात पूरी कर सकते हैं।
लगातार वो कोशिश में थे, आम आदमी पार्टी की चिरौरी कर रहे थे और भी जो जितने बीएसपी और सबसे वो अलग अलग प्रयास कर रहे थे कि गठबंधन हो जाए, नहीं हो पाया क्योंकि उनके अहंकार के युद्ध जो है वो ज़्यादा बड़े हैं उनके चुनाव के लाभ और हानि से। लेकिन देखिए, इसमें एक बहुत समझने की बात है, हम बार बार इसकी तुलना कर रहे हैं लोकसभा चुनाव से। लोकसभा चुनाव में एक तरह का कंसोलिडेशन हुआ था क्योंकि आम आदमी।